एक रोमान्चक मैच की शुरुआत करते हुए ये आ रहे हैं दो अंपायर नए गेन के साथ फिल्डिंग टीम ने कमार कसली है और तयार हैं ये आये सलामी बले बाज दर्शक उनका पूरे जोरो शोरो से स्वागत करते हुए बहुत ही अलग किसम की फील लगाई है यहां कप्तान ने देखना बहुत दिल्चस्प होगा कि क्या करेंगे अब बले बाज ये बहुत ही कठिन फील्ड है गेंद बाजी करने के लिए गेंद बास को अपनी लाइन और लेंथ बड़ी सटीक रखनी होगे चलिए देखते हैं के अगली गेंद स्टेडियम के कौन से हिस्से में जा गिरेगी ग्याप में खेलने का प्रयास लेक इन फील्डर मिले वहाँ पास ओ बहुत ही भेदरीन कप्तानी यहां इसे कहते हैं होमवक करके आना बल्ले बास को देखते हुए कवर्स पे फील्डर लगा दिया है ऐसे फॉर्म में खेल रहे हैं जैसे अंग्रेजी में कहते हैं फॉर्म ओफ इस लाइफ वाह क्या बात है सीधा फील्डर के पास बल्ले बास सरलता से खेल पा रहे हैं इस चॉट को बोलर अपने पसंदीदा छोड से गेंद बाजी करते हुए बद किस्मत रहे हैं वहाँ बॉल सीधा फील्डर के हाथ में स्पिनर को दूसरे छोड से लाया गया है अनॉर्थ डॉक्स फील्ड लगाई है कैप्टन ने बल्ले बास के माइंड सेट के साथ खेल रहे हैं यहाँ बॉल हवा से बाते करती हुई सीधा बाउंडरी लाइन के पार छे रन ये तो तौफे में दी गई गेन थी और बल्ले बास बिलकुल भी नहीं चुके ये एक ऐसे बल्ले बास हैं जो ग्राउंड के किसी भी कोने में मार सकते हैं चलिए देखते हैं अगली गेन कहां मारें पावर प्ले समाथ होने के बाद अब फील्ड तो खुल चुकी है अब इन्हें सिंगल्स और डबल्स की मदद से एक लंबी साजेदारी की कोशिश करनी चाहिए कमर पे फील्डर तैनाथ किये हैं कैप्टन ने जिस तरह आजकल स्पिनर की दुलाई करते हैं ये क्या लगता है आपको कितमे चके मारेंगे इस ओवर में क्या शॉट लगाया है बल्लेबाज में सारे फील्डर बल्स के इन्द को दर्शकों के बीच जाते हुए देख सकते हैं सुनेहरे फॉर्म में हैं ये आजकल आपने अगर एक गलती कर दी तो ये उसका पूरा फाइदा उठाएंगे इस पारी की आखरी गेंदा आती हुई इन दोनों की आज इतनी बहतरीन रणिंग बिट्वीन टो विकेट्स रही है कि मानो ऐसा लगता है कि कोई इन्हें नहीं रोक सकता एक एक एक्स्ट्रा रन चुराने से तो लक्ष हमारे सामने है देखते हैं क्या इस लक्ष को पास सकती है बैटिंग टीम और ये आ रहे हैं दो अमपायर्स फिल्डिंग टीम के साथ और उनी के ठीक पीछे सलामी बल्ले बास विकेट समाल के खेलना होगा यहां मैच एक बहुत ही रोमांचक मोड पर है चलिए चलते हैं लाइव अक्षन की तरफ चलिए सब तैयार इनिंग्स की पहली गेंद के लिए बढ़िया टाइमिंग एक रन असानी से पूरी किया सकती है और बल्ले बास दो रन का कॉल देते हुए बढ़िया रनिंग दोनो बल्ले बासों की विकेट के बीच बढ़िया शॉट अगर तेज दोड़ें तो दो रन मिल सकते हैं यहाँ बहुती बढ़िया ताल मेल दोनो बल्ले बासों की बीच में अच्छी रनिंग मिट्वीन दो विकेट्स बोल्ड क्रिकेट में इनकी आक्रमक बल्ले बासी से जाने जाते हैं ये अमपार का इशारा वाइट बॉल्ल ये बहुती कठिन फील्ड है गेंद बासी करने के लिए गेंद बास को अपनी लाइन और लेंथ बड़ी सटीक रखनी होगी हवार में खेल दिया है और क्याप में भी चार रन बल्ले बास पूरे नियंत रन में थे वहाँ तर्शक इनके दिवाने हैं और क्यों नहों इतना खुल के खेलते हैं मानों हर बॉल पे चक्का मार देंगे अच्छा शॉट लेकिन सिंग्वल ही मिलेगा सिंग्ल्स और डबल्स लिमिटेड ओवर्स फॉर्माट में काफी जरूरी है सिंग्ल्स और डबल्स लिमिटेड ओवर्स फॉर्माट में काफी जरूरी है बल्ले बास तयार अपनी पहली गेंद का सामना करने के लिए उठा के खेल दिया है गैप में गई और ये बैतरीन चौका शेतरक्षन में तब दिली पहतरीन बल्ले बाजी बल्ले बास द्वारा इस फील्ड के साथ बल्ले बाजो को स्ट्राइक रोटेट करने में आसानी होनी चाहिए बढ़िया शॉट बस सिंगल मिलेगा यहाँ आत्म विश्वास भरी अपी लेकन अंपायर ने नकारा क्या मैच देखने मिल रहा है हमें यहाँ धर्शक इस मैच का पूरा लुफ अठा रहे हैं है लारान तेजी से लेते हुए कवर पे फील्डर तैनाथ किये हैं कैप्टन ने पूरी तरह मिस्स किया वहाँ यह रही पारी की आखरी गेल आपके सामने क्या शांदर जीत हासिल किये बल्ले बाज विजई रन बनाने के बाद एक दूसरे को बधाई देते हुए तोनों टीमों के प्लेयर एक दूसरे का हात मिलाते हुए और इसी को कहते हैं जेंटलमन्स गेम है अच्छूस्टै टीमोट टीमोट के बेलेजुटे आपके 7 यह रहाँ जा ठीमोट बंसे तोब्स यह रही जाही पुद्टिटिए ट्रूसी टीम झाल झाल